हेलो, जय हिंद सभी को। कैसे हैं आप सब लोग? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, ऐसा हम उम्मीद करते हैं। बहुत ही शानदार सा मॉक टेस्ट नंबर आज आपका छह नंबर का मॉक टेस्ट SSC GD exam तक हम कंप्लीट 60 मॉक टेस्ट करेंगे। 60 मॉक टेस्ट में 60 इंटू बीस हम 1200 क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं। और अगर जो ये 60 मॉक टेस्ट देकर चला गया, ऐसा मानना वो पेपर में धुआं धुआं करके आएगा। तो एक बार सभी सेशन को लाइक शेयर करेंगे, सेशन को जानदार से शेयर करना है। अगर सेशन पसंद आए लास्ट तक देखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्लास आपके लिए रामबाण साबित होगी, इस बात का ध्यान रखना। इससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि मंजिल बेच पर शानदार वाला ऑफर चल रहा है। मंजिल बेच पर कैसा ऑफर चल रहा है? शानदार ऑफर चल रहा है। पचास परसेंट की भारी छूट आपको मंजिल बेच पर दी जा रही है। कोर्स नौ सौ निन्यानवे नहीं, मात्र चार सौ निन्यानवे में ही आपको मिल रहा है। तो एक मोटिवेशनल लाइन के साथ में हम शुरुआत करते हैं क्लास की। देखिए आज जो हम क्वेश्चन पेपर करेंगे वो किस शिफ्ट के होंगे, तो आप कहोगे सर ये तेईस नवंबर की फर्स्ट शिफ्ट में जो मैथ का पेपर आया था वो पेपर में उससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने हटा के जस्ट बना के बहुत बढ़िया सा मॉडल पेपर किया है। तो देखिए मोटिवेशनल लाइन है कुछ। अगला देखिए कि संघर्ष से कभी डरना नहीं चाहिए, क्योंकि ये भी एक कहानी है जो सफल होकर सबको सुनानी है। देखो कितनी अच्छी मोटिवेशनल लाइन है कि संघर्ष से कभी डरना नहीं है, ये भी एक कहानी है, सफल होकर सबको यही तो सुनाना है, सफल होकर इसी कहानी को आपको सुनाना है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आ जाते हैं। आज उतना रिमांड काम नहीं कर रहा भाई, क्या बात। चलो ये अपना पहला नंबर क्वेश्चन ये रहा भाई। आज हम पीपीटी में पढ़ा रहे हैं आपको, बहुत अच्छे से पढ़ा रहे हैं। हाँ गजब। देखो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का आंसर देने का प्रयास कीजिए। बहुत ही शानदार वाला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है कि नौ सौ रुपए की राशि पर पांच परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से ब्याज के रूप में ब्याज के रूप में आठ सौ दस रुपए प्राप्त करने के लिए कितने वर्ष का समय लगेगा। आपसे टाइम पूछा है कि आ नौ सौ रुपए पर आठ सौ दस रुपए ब्याज प्राप्त करने के लिए पांच परसेंट की दर से कितना समय लग जाएगा। तो सीधा आंसर इसका सबका आ गया, सब सही आंसर दे रहे हैं। मुझे पता है आप सब जानते हैं कि एसआई का सूत्र होता है वो होता है पीआरटी बटे सौ। क्या होता है? पीआरटी बटे सौ होता है मेरे दोस्त। एसआई का सूत्र होता है पीआरटी बटे सौ, यानी मूलधन दर इंटू समय बटे क्या सौ। अब आप कहोगे सर मूलधन तो नौ सौ रुपया है, दर पांच परसेंट की है, टाइम हमें चाहिए, बटे में कर दोगे सौ, और आपको साधारण ब्याज कितना चाहिए? आप कहोगे सर आठ सौ दस रुपया चाहिए। कितना चाहिए? आठ सौ दस चाहिए। तो देखना जीरो से जीरो काट देना, नौ नौ इक्यासी नब्बे बार, और जब मैं नब्बे में पांच का भाग लगाऊंगा तो आपका करेक्ट आंसर यहां से टी बराबर अठारह वर्ष आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर है। सब लोगों ने सही आंसर दिया, वेल डन वेल डन, बहुत बढ़िया से। चलो अगला क्वेश्चन ये।
अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, बहुत ही अच्छा वाला क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति अपने गांव से अस्पताल तक, एक व्यक्ति अपने गांव से अस्पताल तक 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से गया और 20 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से वापस आ गया, घर से अस्पताल तक। यदि पूरी यात्रा में चार घंटे का समय लगता है तो गांव से अस्पताल के बीच की दूरी बताइए। सामान्य दूरी को दो अलग अलग चालों से तय करते हुए कुल समय देकर आपसे पूछा है कि घर से अस्पताल के बीच की दूरी कितनी होगी। घर से अस्पताल के बीच की दूरी पूछिए। तो ध्यान रखना दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप घर से अस्पताल जा रहे हो, चाहे ए बिंदु से आप बी बिंदु, एक बार तो घर से अस्पताल गए और दूसरी बार हॉस्पिटल से वापस घर आ गए। ध्यान रखना, एक बार गए थे, एक बार आए थे। हमेशा ध्यान रखना, अगर गए थे एक्स की चाल से और आए हो वाई की चाल से, गए थे एक्स की चाल से, आए हो वाई की चाल से, तो ध्यान रखना आपका जो दूरी का सूत्र, जो यहां से दूरी का सूत्र बनता है जब आपको कुल समय दे रखा हो, क्या दे रखा हो, कुल टाइम, अगर कुल समय अगर आपको दे रखा हो, उस समय आपको देखो ऐस इस प्रकार निकालना है कि S one into S two बटे में क्या करना, दोनों का योग कर देना चालों का, और इंटू में कर देना कुल समय। तो ये आपका इस फॉर्मेट से आपको इस क्वेश्चन को सोल्व करना था। तो अब मुझे बताओ देरी किस बात की, सबका आंसर आना चाहिए। अब तो देखिएगा, जाने में चाल तीस, आने में बीस, बट्टे में नीचे तीस और बीस यानी चालों का योग, इंटू में आप कहोगे कुल समय कितना घंटे, चार घंटे, तो चार से गुणा कर देंगे। अब देख लो जीरो से जीरो, पांच के पहाड़े से तीस, छह बार में छह दूनी बारह, और बारह को चार से गुणा करोगे तो कितना, अड़तालीस किलोमीटर। आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मेरे दोस्त, अड़तालीस किलोमीटर पर, सॉरी दूरी पूछिए तो केवल 48 किलोमीटर आपका आंसर हो जाएगा। तो बिल्कुल अच्छे से आपको क्वेश्चनों को करते रहना है कि सोचने से कहां मिलते तमन्नाओं के शहर, मंजिल पाने के लिए चलना पड़ता है। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं आज आपको करवाने वाला हूं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये रहा कि राजेश ने चौदह सौ रुपए में एक साइकिल खरीदता है और चालीस परसेंट हानि पर बेच देता है, तो साइकिल का विक्रय मूल्य कितना होगा, साइकिल को वो कितने में बेचेगा बताइए। साइकिल खरीदा चौदह सौ रुपए में, देखो कितना आसान क्वेश्चन आपसे पूछ लिया, सब लोग आंसर दे रहे हैं। देखो तीस सेकंड में ही सब लोग आंसर देने लगे। तो मैं आपको बता देता हूं कि साइकिल खरीदा चौदह सौ में, अब चालीस परसेंट लॉस पर उसको बेच दिया, तो बताओ कितने में बेचेगा। ऑप्शन में देखो तेरह सौ चौवालीस, ध्यान ही आपका आठ सौ चालीस, बारह सौ और बारह सौ बीस। तो देखो ऐसे क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए बेस्ट तरीका बताता हूं। क्रय मूल्य को हमेशा सौ मानते हैं, तो आपको मान लेना है कि इसने चौदह सौ में खरीदी और ये क्रय मूल्य है, खरीदने वाला मूल्य, इसमें किसका वैल्यू है, ये सौ का वैल्यू है। और हमेशा ध्यान रखना जब चालीस परसेंट की हानि हो जाएगी सौ में, इसका मतलब वो साठ परसेंट में बेच देगा, और जब साठ में बेच देगा तो हम गुणा उसको साठ से कर देंगे, जीरो से जीरो कैंसिल करेंगे, चौदह छह कितना चौरासी, चौदह छह चौरासी और पीछे जीरो लगाकर आठ सौ चालीस करेक्ट आंसर है मेरे दोस्त, आठ सौ चालीस आपका यहां से करेक्ट। तो देखो कुछ क्वेश्चन तो आप दस सेकंड में भी सोल्व कर सकते थे कि चौदह सौ सौ की वैल्यू है, हमें साठ की वैल्यू चाहिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखना।
ये रहा भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा था कि एक आयताकार पार्क 11 मीटर लंबा और 7 मीटर चौड़ा है, दो क्रॉस पथ जिनमें से प्रत्येक की चौड़ाई 6 मीटर है। दो क्रॉस पथ है, क्रॉस मतलब बीच में, 6 मीटर भुजाओं के समांतर निर्मित किया जाता है। यदि इन पथों के निर्माण की लागत 11 रुपए प्रति मीटर है, पथ के निर्माण की लागत कितनी है, 11 रुपए प्रति मीटर, तो इन पथों के निर्माण की कुल लागत आपको रुपए में बतानी है। तो देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, हमेशा ध्यान रखना कि जब भी क्रॉस पथ का नाम आ जाए, क्रॉस पथ का मतलब है उस आयताकार भूखंड के बीचों बीच एक ऐसा और एक ऐसा, ध्यान रखना। तो देखो इस क्वेश्चन को हम कैसे सोल्व करें कि एक आयताकार भूखंड, सबने सही आंसर दिया इसका, गुड गुड गुड, सब अच्छे आंसर दे रहे हैं। तो यहां से देखिएगा, ये बीचों बीच, बीचों बीच ऐसा रास्ता, और इस रास्ते की चौड़ाई आपको 6 मीटर दे रखी है। कितने मीटर दे रखी है, 6 मीटर चौड़ाई। अब आप कहोगे आयताकार भूखंड की लंबाई 11 मीटर है और इसकी चौड़ाई 7 मीटर है। तो सबसे पहले ध्यान रखना, आपको देखो जो लागत दे रखी है वो प्रति वर्ग मीटर दे रखी है, इसका मतलब आपको इस पथ का, इस रास्ते का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। और रास्ते का अगर बीचों बीच रास्ता गुजर रहा है ना, तो इस रास्ते का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है ए इंटू, ध्यान रखना, ए इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई माइनस ए। अब आप कहोगे सर ए क्या है, तो ए रास्ते की चौड़ाई है। ए क्या है, ए यहां पर रास्ते की चौड़ाई है, या आपका क्या आ जाएगा, पथ का क्षेत्रफल इस सूत्र से आ जाएगा। पथ का क्षेत्रफल आप इस सूत्र से निकाल लोगे। अब देखना ए की वैल्यू 6 रखोगे, ए की वैल्यू 6 रखोगे, रख दी सर। उसके बाद में L प्लस बी यानी लंबाई और चौड़ाई 11 और 7 कितना 18, और 18 में से सर लंबाई सॉरी रास्ते की चौड़ाई को 6 को घटाएंगे। अब यहां से देखना 18 में से जब 6 जाता है, 18 में से जब 6 चला जाता है तो आपका कितना बच जाता है मेरे दोस्त, 12 बच जाता है। तो 6 इंटू बारह बराबर कितना हो गया, बेहतर हो गया। ये बेहतर वर्ग मीटर, बेहतर वर्ग मीटर आएगा, ध्यान रखना। बेहतर वर्ग मीटर किसका क्षेत्रफल है, रास्ते का क्षेत्रफल है। अब आपको कह रहा है कि प्रति वर्ग मीटर 11 रुपए हैं, तो बेहतर के कितने बन जाएंगे, तो टोटल खर्चा बन जाएगा बेहतर इंटू ग्यारह सात सौ बीस और बेहतर सात सौ बानवे रुपया। कितना, सात सौ बानवे किसमें था रे, ऑप्शन नंबर डी में था। तो देखो कितना सरल, कितने अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट आपसे पूछे थे, बहुत शानदार शानदार वाले क्वेश्चन आपसे पूछे थे। तो इस प्रकार हमेशा ध्यान रखना, रास्तों के बीचों बीच अगर आपसे क्षेत्रफल पूछे ना तो आपको सूत्र लगाना है ए, ए मतलब रास्ते की चौड़ाई, लंबाई प्लस चौड़ाई, और उसमें से रास्ते की चौड़ाई को घटा दो तो आपको रास्ते का क्षेत्रफल, पथ का क्षेत्रफल यहां से मिल जाएगा। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, देखें नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अनुपात का पूछा था कि यदि अनुपात P अनुपात Q दो अनुपात तीन है, Q अनुपात R तीन अनुपात चार है, तो हमें P प्लस Q और Q प्लस R ज्ञात करना है। तो सब लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, मैं आपको थोड़ा सा समय आपको देता हूं, उसके बाद हम मिलकर इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का। सोचने से कहां मिलते सर तमन्नाओं की सैर, मंजिल पाने के लिए चलना पड़ता है। तो बिल्कुल हम मंजिल पा लेंगे। छठा मॉक टेस्ट है, 120 क्वेश्चन आज हम कंप्लीट कर लेंगे। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा।
देखो इस क्वेश्चन में P अनुपात Q दे रखा है, Q अनुपात R दे रखा है, लेकिन ध्यान रखो दो बार कौन आया है। आप कहोगे सर दो बार तो क्यों आया है, कौन आया है, Q। क्या Q दोनों जगह समान है क्या? क्या Q का मान दोनों जगह समान है क्या? आप कहोगे सर यहां Q बाद में लिखा है, यहां तो Q की वैल्यू तीन है, सर यहां Q पहले लिखा है, इसका मतलब पहले वाला वैल्यू Q की यहां पर भी तीन है, कोई दिक्कत नहीं। इसका मतलब यहां से जो पी क्यू आर बनेगा ना, P अनुपात Q अनुपात R जो यहां से बनेगा मेरे दोस्त, P की वैल्यू ऊपर से दो, Q हमेशा दोनों ही जगह तीन है, कोई दिक्कत नहीं, और R की वैल्यू हो गई चार। अब क्वेश्चन अगर आपसे पी क्यू आर पूछे तो आंसर हो जाएगा दो तीन चार, लेकिन आपसे पूछा है P प्लस Q को जोड़ो और Q प्लस R को जोड़ो, तो जब आप P प्लस Q को जोड़ोगे तो P की वैल्यू मुझे बताओ यहां से दो, Q की वैल्यू तीन, ठीक है, Q प्लस R की वैल्यू चाहिए तो Q और R ये रहे तीन प्लस चार, तो आपका यहां से मुझे बताओ आंसर कितना हो जाएगा। आप कहोगे दो और तीन पांच, चार और तीन सात, आपका जो करेक्ट आंसर होगा पांच अनुपात सात होगा मेरे दोस्त, सात अनुपात पांच नहीं होगा, पांच अनुपात सात होगा। SSC GD तेईस नवंबर की फर्स्ट शिफ्ट में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो देखिए चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, है ना। अगला क्वेश्चन बहुत ही शानदार, ऐसा क्वेश्चन कल कल वाली शिफ्ट में भी पूछा गया था और आज फिर से आपसे एक शानदार क्वेश्चन ऐसा पूछा गया। क्वेश्चन ध्यान से देखें कि दो ट्रेनें एक ही समय में एक दूसरे से 300 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। एक समय में, यानी समय समान है, यहां पर 300 किलोमीटर की दूरी पर स्थित दो स्टेशनों से विपरीत दिशाओं में रवाना होती है। दो स्टेशनों से एक इसके सामने की तरफ, एक इसके सामने, यानी दोनों विपरीत दिशाओं से आ रही है। उसके बाद कहा इसने 180 किलोमीटर की दूरी पर एक दूसरे को पार करती है, यानी पहले स्टेशन से 180 किलोमीटर की दूरी पर पार करती है। तो उसकी चाल का अनुपात बताओ। कल भी हमने सीमा और गीता वाला क्वेश्चन किया था और आज उसी क्वेश्चन का लैंग्वेज चेंज करके रेलगाड़ी के रूप में आपको दे दिया है। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना है मैं आपको बताता हूं। जो कल क्लास ली थी उनको तो पता है। दो स्टेशनों के बीच की 300 किलोमीटर की दूरी है, ध्यान रखना। इधर ध्यान रखना, इधर मैं लिख देता हूं कि ट्रेन ए आएगी और इधर से ट्रेन बी आएगी, ठीक है। एक तरफ से ट्रेन ए, एक तरफ से ट्रेन बी, 300 किलोमीटर। अब मुझे बताओ दोनों विपरीत दिशाओं में, विपरीत मतलब ये इधर आएगी और ये इधर आएगी, तब भी मिलेगी भाई, दूसरी तरफ थोड़ी दौड़ेगी, इधर इधर नहीं दौड़ेगी, एक दूसरे की तरफ दौड़ेगी, ठीक है, एक ही समान समय में ध्यान रखना। अब उसने कहा कि पहले स्टेशन से, किसी एक स्टेशन से, एक स्टेशन मतलब पहले स्टेशन से 180 किलोमीटर। अब आप कहोगे सर ये ट्रेन है ना, ये ट्रेन ए यहां से लेकर यहां तक आ गई और हमने मान लिया कि यहां पर कितना किलोमीटर है, 180 किलोमीटर।
यहां 180 किलोमीटर। अब मुझे बताओ जब यहां ये दोनों ट्रेनें मिली है, कौन सी, ए और बी, कौन मिल गई यहां पर, ए और बी। तो मुझे बताओ ट्रेन ए ने कितनी दूरी तय कर ली? आप कहोगे सर 180 किलोमीटर, लेकिन ट्रेन बी तो इधर से आई है, और जब इधर से ट्रेन बी आई है तो इन्होंने एक सौ तीन सौ में से 180 इसने की, इसका मतलब 120 किलोमीटर ट्रेन बी ने तय की, 120 किलोमीटर ट्रेन बी की हो गई। समझ गए, 180 और 120 दोनों ने 300। और ध्यान रखना जब समय समान है, देखो ये लिखा एक ही समय में समय समान होता है, तो कल भी मैंने बताया था चाल का सूत्र होता है दूरी बटे समय, दूरी बटे समय। और अगर समय समान होता है तो समय को हटा देते हैं, चाल का अनुपात ही दूरी का अनुपात बन जाता है, या दूरी का अनुपात ही चाल का अनुपात बन जाता है। तो देखिए यहां से पहली और दूसरी का अनुपात, पहली और दूसरी का अनुपात ध्यान रखना, पहली 180 किलोमीटर की दूरी तय करती, दूसरी 120 की करती। जब मैं अनुपात निकालूंगा तो यहां से मेरा करेक्ट आंसर तीन अनुपात दो आ जाएगा मेरे दोस्त, तीन अनुपात दो आपका यहां से करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो दूरी का अनुपात रहेगा वही किसका अनुपात बन जाएगा, चाल का अनुपात बन जाएगा। आपका यहां से करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, तीन अनुपात दो, दो अनुपात तीन नहीं होगा, तीन अनुपात दो आपका यहां से करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझे अच्छे से? तो आगे से कल भी देखो सेम पैटर्न पर क्वेश्चन पूछा था, आज भी सेम पैटर्न पर क्वेश्चन। चलो अगला, अरे वाह, दिल खुश कर दिया इन मोटिवेशनल लाइनों ने तो, कि झोपड़े में रहना सही है मगर महल के लिए मेहनत ना करना गलत बात है। भाई झोपड़े में रह रहे हो कोई गलती नहीं है, झोपड़े में रहना कोई खराब बात थोड़ी है, लेकिन महल के लिए, महल के लिए मेहनत ना करना ये गलत है। महल के लिए आपको मेहनत करनी है, यानी आप गरीब परिवार में जन्म ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है, लेकिन आपकी मृत्यु ही गरीब परिवार में हो वो गलत बात हो जाती है। तो आपको ऐसे क्वेश्चनों का, ऐसी मोटिवेशनल लाइनों से मोटिवेट होकर आपको SSC GD एग्जाम को फतेह करना है। देखिए यदि क्वेश्चन पढ़ना पहले, यदि पांच आरोही क्रम वाले क्रमिक विषम पूर्णांक, कैसी है, विषम संख्या है, और आपको पता है सबसे छोटी विषम संख्या एक होती है, उसके बाद तीन, पांच, यानी जिन संख्याओं को हम दो से डिवाइड नहीं कर सकते वो संख्याएं कौन सी होती है, विषम संख्याएं होती है। अब यहां से देखना क्रमिक विषम का औसत ग्यारह है, औसत कितना दे रखा है, पांच लगातार विषम संख्याओं का औसत कितना है, ग्यारह, उनमें से अंतिम तीन का औसत कितना होगा, कि लास्ट वाली तीन। अब आपको हमेशा ध्यान रखना है कि औसत हमेशा बीच में बैठता है। कहां बैठता है, औसत, आगे से याद रखना, औसत कहां बैठता है, बीच में। औसत कहां बैठता है, तो हमेशा बीच में। अगर हम क्रमांगत संख्या, औसत जब सर बीच में बैठता तो आपको पता है ये ग्यारह कैसी संख्या है, एक विषम संख्या है। ग्यारह कैसी है, एक विषम है। तो आप कहोगे सर जब औसत जब बीच में बैठा है, मान लिया ये इसने क्वेश्चन ने कहा है कि इसका ग्यारह औसत है और संख्याएं कितनी है मेरे दोस्त, पांच संख्याएं, तो आप कहोगे सर ग्यारह के बाद में अगली संख्या तेरह हो जाएगी विषम संख्या, और अगली कौन सी हो जाएगी, पंद्रह हो जाएगी। समझ गए, पकड़ लिया तीनों को। इसी तरह सर ग्यारह के पहले भी दो संख्याएं हैं जिसका एक तो नौ और एक सात, अब मुझे बताओ इन संख्याओं का औसत कितना हो गया? ग्यारह, क्योंकि औसत हमेशा बीच में बैठता है, संख्याएं कितनी थी? पांच थी। अब आपसे क्वेश्चन आगे पूछ रहा है कि ये संख्या तो आपने पकड़ ली मेरे दोस्त, लेकिन जो आगे का कॉन्सेप्ट बताओ, आगे इन अंतिम तीन संख्याओं का औसत बताओ। तो अंतिम तीन संख्याओं का औसत आपको पता है, औसत तो बीच में बैठता है, तो अंतिम तीन संख्या ग्यारह, तेरह, पंद्रह का औसत कितना हो जाएगा? तेरह हो जाएगा। बस आपको पेन चलाने की आवश्यकता ही नहीं थी, आपका यहां से औसत कितना हो जाएगा मेरे दोस्त? आंसर में आपका तेरह हो जाएगा। बोलो ये लो, अब मजा आ जाना चाहिए आपको सेशन को। सेशन को लाइक शेयर करते रहना है, बहुत ही अच्छा वाला सेशन है आपका, बहुत दिल से मैं आपको पढ़ा रहा हूं। चलो अगला क्वेश्चन ये रहा। मूर्ख से तारीफ सुनने से अच्छा है बुद्धिमान व्यक्ति से अपनी कमियां जानना, है ना, कि अगर आपको मूर्ख व्यक्ति तारीफ करता है आपकी तो उससे अच्छा है किसी बुद्धिमानी से कमियां निकालना, ठीक है। चलो अगला ये रहा भाई, एक व्यक्ति को एक वस्तु सात हजार दो सौ इक्यासी रुपए में बेचने पर दस परसेंट की हानि होती है। दस परसेंट का लाभ प्राप्त करने के लिए इस वस्तु को किस कीमत रुपए में बेचना चाहिए? मन में विचार कीजिए, मन में विचार कीजिए कि क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है। मन में विचार कीजिए अच्छा वाला और बताइए क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन हमसे क्या पूछना चाह रहा है। बहुत ही अच्छा मॉक टेस्ट है, मन में आंसर पता होना चाहिए। देखो कॉन्सेप्ट अगर मन में आ गया ना, आपने सोच लिया ये वैल्यू इसकी, ये वैल्यू इसकी, इसका मतलब आंसर आ गया, और अधिकांश यहां पर सही आंसर दे रहे हैं। तो ध्यान रखना, अगर आप सात हजार दो सौ इक्यासी में बेचोगे, देखो इससे अच्छा तरीका नहीं हो सकता, सात हजार दो सौ इक्यासी में बेचोगे तो दस की हानि, यानी सौ रुपए में बेचते थे उसको दस की हानि पर, यानी सौ माइनस दस। मैंने कहा था कि विक्रय मूल्य या तो सौ प्लस होता है जब लाभ होता है, और हानि होती है तब सौ माइनस, तो सौ माइनस दस करोगे तो नब्बे। अब ये कहता है कि दस का लाभ प्राप्त करना चाहता हूं तो सौ पर दस का लाभ मतलब एक सौ दस प्राप्त करना चाहता है। जो भी वो प्राप्त करना चाहता है उससे गुणा कर दीजिए कि सात हजार दो सौ इक्यासी वैल्यू नब्बे की है, हमें इसकी चाहिए। अब देखना भाई, जीरो से जीरो कैंसिल, नौ के पहाड़े से नौ आठ बेहतर, नौ आठ बेहतर, सर पीछे भाग टूट गया, जीरो लग गया, नौ नौ इक्यासी आठ सौ नौ। और आठ सौ नौ को अगर आप ग्यारह से गुणा करोगे, आठ सौ नौ को अगर आप ग्यारह से गुणा करोगे तो देखो ग्यारह नौ निन्यानवे, ग्यारह आठ अट्ठासी, अट्ठासी निन्यानवे हो जाएगा मेरे दोस्त। कितना हो जाएगा? अट्ठासी निन्यानवे हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अट्ठासी निन्यानवे आपका आंसर हो जाएगा। देखो बिल्कुल कम समय में आप क्वेश्चन को सोल्व कर सकते थे। चलो चले नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये रहा अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा था। आपकी सोच विचार से, आपकी सोच विचार से एक बार माइंड में सोचिए क्या दे रखा है क्वेश्चन में कि ए का उनचालीस परसेंट और बी के बयालीस परसेंट का औसत ए और बी के अंतर के तीन पांचवे, तीन पांचवे का मतलब होता है तीन बट्टे पांचवे के बराबर है, तो बी ए का कितना परसेंट है? बी और ए का अनुपात निकालना पड़ेगा और उसके बाद में आपको बताना पड़ेगा बी ए का कितना। तो देखिए इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं।
औसत होता है राशियों का योग बटे संख्या। आप कहोगे सर बिल्कुल सही कह रहे हो कि ए का तो उनचालीस परसेंट, प्रतिशत की जगह मैं बट्टे में सौ लगा दूंगा, ठीक है, और बी का कितना परसेंट, बयालीस परसेंट सर, बी का बयालीस परसेंट। राशियों का योग बटे राशियों की क्या होती है संख्या, राशियों का योग, दोनों राशियों का योग कर दिया, ए और बी का, इसका उनचालीस इसका बयालीस, दो राशि हैं तो दो का भाग लगा दिया। प्रतिशत हटाओगे तो भाग किसका लगाओगे, सौ का लगाओगे मेरे दोस्त, प्रतिशत हटाओगे तो भाग किसका, सौ का। वो किसके बराबर है, आप कहोगे ए और बी के। अगर मैं यहां लिखता हूं बराबर में ए माइनस बी के, तीन पांचवें भाग के, तीन पांचवें का मतलब तीन बट्टे पांचवें भाग के बराबर, ठीक है। अब देखना, अब आपको इनको काटना पड़ेगा, और जब आप इनको काटोगे तो देखो ऊपर तो उनचालीस ए प्लस बयालीस बी बन जाएगा, और इधर दो इंटू सौ था ना, इसको अगर मैं उधर गुणा में भेज देता हूं तो दो सौ बन जाएगा। ए माइनस बी बराबर में, बराबर में ए माइनस बी तीन बट्टे पांच इंटू दो सौ हो जाएगा। अब आप पांच से काटोगे तो कितना, चालीस हो जाएगा। चालीस इंटू तीन करोगे तो एक सौ बीस, एक सौ बीस ए माइनस एक सौ बीस बी। अब यहां से आपको पता चल गया ये हो गया, और यहां से आप कहोगे सर उनचालीस ए प्लस बयालीस बी इधर हमारे बराबर में बैठा है। अब आप यहां से इसको सोल्व करोगे तो ध्यान रखना एक सौ बीस ए में से उनचालीस ए अगर इधर आके घटाओगे तो कितना बच जाएगा मेरे दोस्त, मेरे हिसाब से आपका बच जाना चाहिए इक्यासी ए। एक सौ बीस बी को उधर भेजोगे, एक सौ बीस बी में बयालीस अगर जोड़ोगे तो एक सौ बासठ बी हो जाएगा मेरे दोस्त, एक सौ बासठ बी। आपको पता है इक्यासी से एक सौ बासठ दो बार में कट जाता है, और यहां से जो आपका रेशियो बनेगा वन ए बराबर टू बी का बनेगा। अब आप कहोगे सर यहां से ए अनुपात बी कितना आ गया, ए अनुपात बी आपका यहां से एक अनुपात दो आ गया, सॉरी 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 एक अनुपात दो नहीं आएगा मेरे दोस्त, दो अनुपात एक आएगा, क्योंकि ए के सामने वैल्यू दो, बी के सामने वैल्यू एक, तो बी अनुपात दो अनुपात एक आएगा। अब बी अनुपात एक, अब आपसे पूछ रहा है बी ए का कितना परसेंट है, बी है वो ए का कितना परसेंट है। अब आप कहोगे सर देखो एक का यानी ए को नीचे रखना है और बी के बारे में पूछ रहा है तो ऊपर इंटू में सौ, तो आपका यहां से करेक्ट आंसर होगा पचास परसेंट। कितना होगा, पचास परसेंट। मैंने समझाने के लिए दो तीन स्टेप ज्यादा लिए, बाकी आप इस क्वेश्चन को बड़े आसानी से कर सकते हो और बहुत ही कम टाइम में इसको कर सकते हो। ध्यान रखना बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। आप इसको सीधा ए का उनचालीस परसेंट, बी के बयालीस परसेंट का औसत, औसत मतलब दो, और जब भी प्रतिशत दोनों से हटाओगे तो बाकी इसका लगाओगे सौ का लगाओगे। अब सीधा यहां से देखो, सीधा यहां पांच से काट लेते एक सौ बीस, एक सौ बीस को इनसे गुणा कर लेते, एक स्टेप में भी आप इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते थे। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते, यहां से आपका करेक्ट आंसर पचास परसेंट हो जाता है। चलो अगला, ये रहा भाई अगला क्वेश्चन आपके, गुड क्वेश्चन आपसे पूछा है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि ए किसी काम को 25 दिन में पूरा कर सकता है, बी उसी काम को 30 दिन में पूरा कर सकता है। यदि दोनों एक साथ मिलकर 5 दिन तक वे काम करते हैं तो कार्य का कितना भाग, कितना हिस्सा बच जाएगा। कोई सा भी एग्जाम आप दे लेना, आपसे ये क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाएगा।
बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है मेरे दोस्त, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आंसर बताइए इस क्वेश्चन का, मुझे उम्मीद है आप इस क्वेश्चन का आंसर दे दोगे, है ना। तो इस क्वेश्चन को अगर मैं सोल्व करता हूं, आपके तो माइंड में आ जाना चाहिए कि ए और बी का अगर समय दे रखा, कुल कार्य निकालेंगे, कार्य क्षमता निकालेंगे, फिर कितने दिन तक, पांच दिन तक दोनों से काम कराएंगे और उसके बाद में शेष कितना बचेगा वो बता देंगे। चलो देखना कैसे सोल्व करना है। पच्चीस, बी का तीस, कुल काम कितना, आप कहोगे सर कुल काम हो गया पच्चीस और तीस का एलसीएम लोगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस और तीस का अगर आप एलसीएम लोगे तो कितना हो जाएगा मेरे दोस्त, एक सौ पचास लिख दूं, एक सौ पचास लिख दूं, आप कहोगे लिख दूं सर एक सौ पचास, पच्चीस छह, पच्चीस चार सौ, पच्चीस छह एक सौ पचास, तीस का वाड़ा पांच बार हो गया, तीस और पांच कितना, छह और पांच कितना हो गया, ग्यारह हो गया। छह और पांच दोनों को मिलाकर पांच दिन काम करते हैं। अब ध्यान रखना इधर, इधर कुल काम में से ए प्लस बी कितने दिन काम करते हैं, आप कहोगे सर पांच दिन करते हैं, और ए एक दिन में छह काम करता है, बी पांच काम करता है, तो दोनों ग्यारह इंटू पांच कितना काम कर लेंगे, पचपन काम कर लेंगे। आपको पता है जब पचपन काम कर लिया इन्होंने, कितने में से, एक सौ पचास कुल काम में से, कुल काम कितना था एक सौ पचास, एक सौ पचास में से पचपन कर लिया, एक सौ पचास में से जब पचपन कर लिया तो मेरे दोस्त पंचानवे बचेगा। और इस पंचानवे काम, कुल कितने काम में से ये पंचानवे काम आपका शेष बच जाएगा, तो आप कहोगे ये पंचानवे काम सर हमारा एक सौ पचास में से कितना हिस्सा शेष बचेगा, एक सौ पचास, पंचानवे बटे एक सौ पचास करोगे तो यहां से पांच के पाड़े से काटने पर उन्नीस बार और पांच के पाड़े से काटने पर नीचे तीस, आपका उन्नीस बटे तीस, उन्नीस बटे तीस, ऑप्शन नंबर एक आपका यहां करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन में आपसे दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक तो पांच दिनों में काम कितना हो जाएगा, कितना हिस्सा हो जाएगा, और एक कितना हिस्सा बच जाएगा। अगर आपसे पूछता कि कितना हिस्सा हो जाएगा तब आप आंसर देते पचपन काम कर लिया, कितने काम में से, एक सौ पचास में से, तो यहां से आपका आंसर पांच के पहाड़े से काटने पर ग्यारह बटे तीस हो जाता। अगर आपको पूछता यहीं से कि शेष काम कितना, तो तीस में से ग्यारह घटा लेते, तीस में से ग्यारह घटा लोगे तो उन्नीस बटे तीस, तो उन्नीस बटे तीस आपका शेष बच जाएगा। कैसे भी जैसे भी आपकी इच्छा हो आप निकाल सकते हो, चाहे तो पचपन बटे एक सौ पचास करके निकाल लेना, चाहे दूसरी तरह निकाल लेना, पर आंसर आपका सही आना चाहिए। ऑप्शन नंबर एक आपका यहां से आंसर बना है। चलो अगला, ये रहा भाई, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा था साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का। मुझे उम्मीद है आप इस क्वेश्चन का आंसर बहुत अच्छे से दे दोगे। बहुत ही गुड क्वेश्चन है, है ना, अच्छा क्वेश्चन मान सकते हैं इसको।
बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। एक राशि 10% वार्षिक दर पर दो वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज तेईस सौ दस है, दोगुने समय और आधी ब्याज दर पर उसी धनराशि के लिए साधारण ब्याज क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, अच्छा क्वेश्चन है, गुड क्वेश्चन है। देखो क्वेश्चन को सोल्व करने का, दो साल का अगर आपको सीआई ज्ञात करना है ना, और अगर आसान सी दर दे रखी है आपको दस परसेंट बीस परसेंट, तो ध्यान रखना उस समय आप लगा सकते हो दो साल का सीआई का जो सूत्र होता है, बार बार बता रहा हूं, x plus y plus x y बटे, इससे आप दो साल का सीआई निकाल सकते हैं। आप कहोगे x क्या है, x और y दोनों दर है, तो x की जगह भी दस, y की जगह भी दस, इतनी कैलकुलेशन तो आप कर ही सकते हो ना, दस बटे दस सौ, जीरो से जीरो काटेंगे बीस और एक कितना परसेंट हो जाएगा, इक्कीस परसेंट। और क्वेश्चन ने कहा कि उसको ब्याज के रूप में कितना मिला, तेईस सौ दस, इक्कीस परसेंट नहीं मिला, कितना मिला है, तेईस सौ दस मिला है। समझे बात को। अब कहता है दोगुने समय के लिए, दोगुना समय मतलब पहले समय दो वर्ष दे रखा था, अब समय कितना, दो गुना, दो गुना मतलब दो इंटू दो कितना, चार गुना। और उसी आधी ब्याज दर पर, यानी पहले दस परसेंट की थी, अब जो दर रेट जो अब है दस की आधी हो जाएगी पांच परसेंट। अब मुझे बताओ साधारण ब्याज तो हर साल का समान होता है, अगर एक साल का पांच परसेंट मिल रहा है तो चार साल का कितना मिलेगा, बीस परसेंट। आप कहोगे सर एसआई का तो फंडा रहता ही नहीं है, एसआई तो प्रत्येक साल का समान होता है, तो पांच इंटू चार कितना परसेंट, बीस परसेंट। अब आपको बस यही निकालना है कि जब इक्कीस परसेंट का मान तेईस सौ दस है तो बीस परसेंट का मान कितना होगा। तो इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए देखो ऐसे रख लिया करो, तेईस सौ दस सीआई है दो साल का, और दो साल का सीआई प्रतिशत में इक्कीस है। आपसे पूछा है कि दो साल का एसआई बताइए, तो एसआई बीस था, बीस से गुणा कर दो, इक्कीस से देखो दो सौ इकतीस आपको पता है ग्यारह बार में कट जाएगा, और ग्यारह बार में पीछे दस लगा दोगे, ग्यारह दूनी बाईस, आपका यहां से करेक्ट आंसर बाईस सौ रुपया हो जाएगा। कितना हो जाएगा, बाईस सौ। और बाईस सौ आपको ऑप्शन नंबर बी में दे रखा था, बाईस सौ आपको किस ऑप्शन में दे रखा था, ऑप्शन नंबर बी में आपको अच्छे से दे रखा था। तो इस प्रकार आपको क्वेश्चनों को सोल्व करते हुए चलना है मेरे दोस्त, बहुत अच्छे अच्छे से आपको क्वेश्चन को करना है, ठीक है। और अगर आपको दो साल का सीआई चाहिए ना, तो दो रेट का और इधर square, two R decimal R square से भी निकाल सकते थे। आर की जगह दस रखते, दो दस बीस और दस का स्क्वायर करते सौ, बीस में एक जोड़ते तो इक्कीस परसेंट। यहां से आपका जो करेक्ट आंसर बना है बाईस सौ, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये कि सक्सेस की सबसे खास बात है कि वो मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है। तो हमेशा है कि जो भी जीता है, जैसे महाराणा प्रताप थे, Rajasthan के सूरवीर थे, घास की रोटियां जंगलों में खाई लेकिन हार नहीं मानी थी। तो ध्यान रखना अगर आपको सफल होना है तो मेहनत करने वालों पर सफलता हमेशा ही फिदा हो जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा।
अगला क्वेश्चन फिर से आपके सामने वैसा ही, सात आरोही क्रम वाले क्रमिक विषम पूर्णांकों का औसत 19 है, तो उनमें से अंतिम तीन का औसत कितना होगा। ऐसा क्वेश्चन अभी मैंने पहले भी बताया था, दो क्वेश्चन इस शिफ्ट में ऐसे क्वेश्चन रिपीटेशन में आ गए थे। इस बार संख्याएं सात है और उनके विषम पूर्णांकों का औसत कितना है 19, यानी सात विषम संख्याओं का औसत 19 है। आपको मैंने बताया कि औसत हमेशा बीच में बैठता है। अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का, सब लोग राइट आंसर दे रहे हैं, तो देखिए इस क्वेश्चन के आंसर आपको कैसे बनाने। उन्नीस उन्नीस इसने औसत बताया, इसका मतलब आप कहोगे टोटल संख्या सात है, सात में से एक तो खुद उन्नीस हो गई। अब आप इधर कहोगे उन्नीस के बाद सर इधर सत्रह, इधर पंद्रह और इधर तेरह, ये तीन संख्याएं इधर लिख दी। उन्नीस के बाद अगली विषम संख्या इक्कीस, तेईस और पच्चीस, ये हो गई। अब औसत, अब आपसे पूछ रहा है उनमें से अंतिम तीन का औसत बताओ, पिछला ही क्वेश्चन पूछ रहा है उनमें से अंतिम तीन का औसत बताओ। तो देखना अंतिम तीन का अगर आपको औसत बताना है तो अंतिम तीन संख्याएं ये रही इक्कीस, तेईस, पच्चीस। तो आप यहां से कहोगे आपका यहां से जो करेक्ट आंसर होगा, औसत हमेशा बीच में बैठता है, लगातार या क्रमिक संख्याओं में, लगातार या क्रमिक संख्याओं में औसत हमेशा बीच में बैठता है, तो यहां से आपका औसत हो जाएगा तेईस। कितना? तेईस। अब तेईस आपको देखना था कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन डी वालों ने बाजी मार ली, बाकी सब हार गए, बाकी सबकी गई भैंस पानी में, ऑप्शन यहां से करेक्ट हो गया। चलो अगला क्वेश्चन देखो, देखें ये गुड क्वेश्चन है, ये गुड क्वेश्चन है, आपको मैं मानता हूं ये क्वेश्चन किताबों में नहीं मिलेगा, आपको इसका नॉलेज होना चाहिए, आपको इसको अच्छे से करके आना है। आगे भी ये क्वेश्चन आपको मिलेगा, नया पैटर्न क्वेश्चन है, नया पैटर्न है क्वेश्चन का कि किसी वस्तु को इसके वास्तविक विक्रय मूल्य के अठारह बट्टे पच्चीस मूल्य पर बेचने पर उन्नीस परसेंट की हानि होती है, तो उसे इसके वास्तविक विक्रय मूल्य पर बेचने पर कितने परसेंट का लाभ होगा। हमेशा ध्यान रखना ऐसे क्वेश्चन को आपको जो समानुपात मेथड से कर लेना है। किस मेथड से कर लेना है? समानुपात मेथड से। तो देखो आप दिमाग नहीं लगा पाओगे। किसी वस्तु को इसके वास्तविक विक्रय मूल्य, आप कहोगे हमेशा ध्यान रखना, वास्तविक विक्रय मूल्य के पूछे ना तो यहां से वास्तविक विक्रय मूल्य पच्चीस हो जाता है, वास्तविक विक्रय मूल्य पच्चीस हो जाता है। और इसने अब कितने में, पहले पच्चीस था, अब इसने अठारह में बेच दी, और अठारह में बेची तब उन्नीस परसेंट की हानि हो गई, यानी अठारह विक्रय मूल्य है, उन्नीस परसेंट की हानि, तो सौ में से अगर आप उन्नीस घटाओगे मतलब इक्यासी परसेंट की वैल्यू हो गई। समझ गए बात को, हानि होती है तो सौ माइनस, तो आप कहोगे सर अगर अठारह में बेचोगे, अठारह में बेचोगे तो उन्नीस की हानि मतलब सौ में से उन्नीस घटाओगे इक्यासी, समानुपात। ये कह रहा है वास्तविक मूल्य पर बेचता, वास्तविक मूल्य पर बेचने का मतलब पच्चीस पर बेचता, तो कितना लाभ या हानि होती है, कितना लाभ होता है, यही पूछ रहा है, कितना परसेंट का लाभ होता है, मतलब कितना सौ, सौ से लाभ होता है तब विक्रय मूल्य सौ प्लस पी होता है ना। ये भी एसपी था, ये भी एसपी था। अब आपको पता है अंदर अंदर वालों को गुणा कर लो, बाहर बाहर वालों को गुणा कर लो। इधर से अंदर अंदर को गुणा करोगे तो इक्यासी इंटू पच्चीस, बाहर बाहर को गुणा करोगे तो अठारह सौ प्लस पी।
अब देख लो कोई कटता है तो नौ दूनी अठारह, नौ दूनी अठारह, नौ नौ इक्यासी, दो से फिर काटूंगा पच्चीस, नौ कितना दो सौ पच्चीस, और दो सौ पच्चीस को अगर मैं दो से काटूंगा तो एक सौ बारह पॉइंट पांच। अब सौ प्लस पी इधर बैठा है, आपको पता है सौ अगर इसमें से घटाओगे तो आपका प्रॉफिट है वो बारह पॉइंट पांच परसेंट हो जाएगा। कितना हो जाएगा? बारह पॉइंट पांच परसेंट का आपको लाभ हो जाएगा इस कंडीशन में। तो हमेशा ध्यान रखना, अगर आप अठारह में बेचोगे तो इक्यासी, उन्नीस परसेंट की हानि, पच्चीस में बेचोगे तो साढ़े बारह परसेंट का लाभ होगा, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन आपके सामने, अगली बेहतरीन लाइन है, हमेशा याद रखना बेहतरीन दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है। आपके ये बुरे दिन अवश्य हो सकते हैं, लेकिन मेरी गारंटी आपके इस मॉक टेस्ट से, इस मॉक टेस्ट से आपके अच्छे दिन आएंगे, आपके बेहतरीन दिन आएंगे, ध्यान रखना। तो चलते हैं आगे। बिल्कुल देखो, कभी भी हार नहीं माननी चाहिए इंसान को, है ना, क्योंकि जीता वही है जो गिरकर फिर खड़ा हुआ है, जीता वही है जो गिरकर फिर खड़ा हुआ है। तो बताइए अगला क्वेश्चन देखो, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन, ऐसे पॉजिटिव लेना कि हल्के हल्के क्वेश्चन आएंगे, वहां कुछ नहीं आएगा। ये आए हुए क्वेश्चन ही तो है, चेक कर लेना, अगर किसी के पास पेपर हो तो चेक कर लेना। एक संख्या के तीन आठवें, तीन आठवें, देखो इस क्वेश्चन में, इस पेपर में बहुत ही अच्छा पेपर जिसने भी बनाया ग्रामीण व्यक्ति था। तीन आठवें का मतलब है तीन बटे आठ। देखो हमने तो एक चौथाई तीन चौथाई यही पढ़े थे, लेकिन ये कह रहा है तीन आठवें का आधा, आधा का मतलब एक बट्टे दो, और दो तिहाई, दो तिहाई का मतलब दो बट्टे तीन, चालीस है, तो उस संख्या का अस्सी परसेंट कितना होगा। देखो ऐसे क्वेश्चन को जल्दी से आप आंसर देना है। मैंने क्वेश्चन को पढ़ा है, आप इस क्वेश्चन का आंसर दोगे तो मुझे उम्मीद है आप बिल्कुल सही आंसर दोगे इस क्वेश्चन का। तो देखिएगा यहां से, माना कि वो संख्या एक्स है, माना वो संख्या एक्स है, उसके तीन आठवें, तीन आठवें मतलब तीन बटे आठ गुणा करते जाओ, उसके आधे, आधे मतलब एक बटे दो, उसके दो तिहाई मतलब दो बटे तीन गुणा करते जाओ, बराबर में कितना है चालीस, बराबर में कितना है मेरे दोस्त चालीस है। तीन से तीन काट दो, दो से दो काट दो, बस आसान सा, तीन से तीन काट दो, दो से दो काट दो। देखो कितना, इस आठ को किधर भेजना था, इधर भेजना था, और उधर अगर हम भेजेंगे तो x बराबर चालीस इंटू आठ हो जाएगा, चालीस इंटू आठ तीन सौ बीस। लेकिन ध्यान रखना मेरे दोस्त, अब आप कहोगे सर तीन सौ बीस तो ऑप्शन में नहीं है, नहीं रहेगा, क्योंकि वो संख्या नहीं चाहिए, उस संख्या का अस्सी परसेंट चाहिए। तो ध्यान रखना इस तीन सौ बीस का अगर आप अस्सी परसेंट निकालोगे, अस्सी बटे सौ करोगे, तो यहां से प्रतिशत हटाओगे, जो लगाओगे बत्तीस इंटू आठ करोगे, आठ दूनी सोलह और आठ तीन चौबीस और एक पच्चीस, दो सौ छप्पन आंसर बन जाएगा। दो सौ छप्पन आपका आंसर बन जाएगा मेरे दोस्त। तो ध्यान रखना है ऐसे क्वेश्चनों का, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके लिए। देखो आप कंफ्यूज हो सकते थे तीन आठ हुए दो तीन है ना, तो इनका आपको विशेष तौर से ध्यान रखना, जितने भी दे रखे सबको गुणा करते चला जाओ, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके देखना, इस क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर एक बना है, जिसका भी सही हुआ है कमेंट करके बता दो कि सर मेरा सही हो गया। अरे आपने अगर मन में सोच लिया ना, देखो सेम का सेम क्वेश्चन, हर प्रकार का दो दो क्वेश्चन, मैं सोचता हूं कि आप ऐसे क्वेश्चन सीख जाओ। जो क्वेश्चन मुझे इंपॉर्टेंट अति महत्वपूर्ण लगता है, संभावित लगता है, उसका जैसा ही मैं एक क्वेश्चन आपके और रिपीट कर दिया इसमें, बताओ।
कि किसी वस्तु को इसके वास्तविक विक्रय मूल्य के नौ बटे दस में बेचने पर एक परसेंट की हानि होती है, तो इसके वास्तविक विक्रय मूल्य पर बेचने पर कितने परसेंट का लाभ होगा। अब आपको नजर, अगर आपने पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ा है तो आप सीधा सोचोगे कि सर ने कहा था समानुपात से कर लेना और उससे ही करेंगे हम तो। तो ध्यान रखना ये दस है ना, वास्तविक मूल्य मतलब ये दस वास्तविक मूल्य है, और अब कितने में बेच रहा है, नौ में बेच रहा है, और जब नौ में बेच रहा है ना तब एक परसेंट की हानि। अब सौ में से एक की हानि तो आप कहोगे कि ये निन्यानवे की, अगर नौ में बेचेगा तो ये निन्यानवे परसेंट होगा, यानी सौ में से एक, सौ में से एक की हानि होगी। फिर समानुपात लगा दोगे। उसके बाद में इसने कहा कि वास्तविक में बेचने पर, वास्तविक कितना, दस में बेचने पर कितना लाभ होगा। लाभ का मतलब सौ प्लस प्रॉफिट। अंदर अंदर वालों को गुणा कर देते हैं, बार बार वालों को गुणा कर देते हैं। अब यहां से देखना मेरे दोस्त, ध्यान से देखना, निन्यानवे इंटू दस बराबर में नौ इंटू सौ प्लस पी। अब देखना मेरे दोस्त आराम से, यहां से देखना नौ से निन्यानवे कितनी बार में, ग्यारह बार में, और ग्यारह इंटू दस एक सौ दस बन गया, और इधर सौ प्लस पी। अगर 110 में से 100 घटाओगे तो आंसर बता दोगे 10, कितना 10। प्रॉफिट कितने परसेंट का, 10 परसेंट का। अब आपका गलत नहीं होना चाहिए, अब आपका गलत नहीं होना चाहिए। बहुत बेहतरीन तरीके से मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया मेरे दोस्त, है ना। चलो इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा बन गया, इस क्वेश्चन का आंसर कौन सा बन गया मेरे दोस्त, इस क्वेश्चन का आंसर बन गया 10%। चलो अगला क्वेश्चन ये रहा, ये गुड क्वेश्चन है, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि यदि पुस्तक पर दी गई क्रमिक छूट 10%, 15% और 20% हो तो पुस्तक की कुल छूट ज्ञात कीजिए, उसकी एकल छूट ज्ञात कीजिए। तीन चार तरीके आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, रेशियो मेथड कर सकते हो, एक x plus y minus x y बटे सौ कर सकते हो, तो कोई सा भी आप सूत्र अप्लाई करके इसका आंसर बता सकते हो। तो बताओ देखिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, आपके हिसाब से क्या बन सकता है? आपके हिसाब से एक दस परसेंट की छूट, एक पंद्रह की और एक बीस परसेंट की, तो आपके हिसाब से इस क्वेश्चन का आंसर क्या बन सकता है, बताइए, बताइए देखें। हाँ बस सर पहले दस और बीस का निकाल लेते हैं। अच्छा दस और बीस का निकालोगे। चलो देखो एक सूत्र, एक तो सूत्र होता है एकल छूट का x plus y minus x y बटे छू। अब इसमें आप क्या करते, एक तो दस परसेंट को उठा लो और एक बीस परसेंट को उठा लो, आसान आसान छूट को उठा लो, पहले रख दो एक x की जगह दस, y की जगह बीस, दस को बीस से गुणा करोगे, सबको पता है अट्ठाईस परसेंट आएगा इससे, तो बच्चे तो हो नहीं, अब SSC GD की तैयारी कर रहे हो और बच्चे हो तो बच्चे रहना भी मत, अट्ठाईस परसेंट। अब एक छूट तो इन्होंने हमने दस और बीस को किसमें बदल लिया, अगर इनकी एकल छूट पूछता तो अट्ठाईस परसेंट बता देते, अब अट्ठाईस परसेंट तो आंसर होगा नहीं। अब ये कहता है एक पंद्रह परसेंट को और ऐड कर लो अट्ठाईस के साथ में। अब आप कहोगे सर अट्ठाईस परसेंट और पंद्रह परसेंट, अब इनको एक्स और वाई मानेंगे। अब एक को अट्ठाईस को एक्स मान लेते हैं, पंद्रह को वाई मान लेते हैं। अब आप कहोगे सर अट्ठाईस प्लस पंद्रह माइनस अट्ठाईस इंटू पंद्रह बट्टे में कितना सर सौ। देखना ध्यान से काट लेना, पांच के पहाड़े से तीन बार बीस बार, चार से काट लेना या दो से काट लो पहले चौदह, और दो से काटोगे दस, नीचे दस लेके आ रहा हूं, चार से नहीं काट रहा। अट्ठाईस और पंद्रह कितना हो जाता है सर, अट्ठाईस और पंद्रह शून्य में आया है सर तैयलीस हो जाता है, बिल्कुल सही बताया आपने। चौदह को तीन से गुणा करोगे बयालीस और एक दस से नीचे तो पॉइंट लगाओगे चार पॉइंट दो, और जब तैयलीस में से आप चार पॉइंट दो घटा दोगे, तैयलीस में से चार पॉइंट दो घटा दोगे, यानी तैयलीस में से पांच घटा लो, तैयलीस में से पांच घटाओगे तो आप कहोगे अड़तीस बचेगा। अब यहां से देखो पॉइंट दो ही घटना है तो पॉइंट आठ बच जाएगा, यानी अड़तीस पॉइंट आठ जो भी आंसर दे रहा था बिल्कुल सही। कितना भी अच्छा क्वेश्चन हो आप इससे भी इसको उड़ा सकते हो, समझे बात को, गुड। अब मैं एक एक तरीका ही बताऊंगा, दूसरा रेशियो मेथड से आप इसको कर सकते थे। यानी देखो रेशियो मेथड कैसे, रेशियो मेथड का अगर मैं आपको बताऊं तो इधर देखना ध्यान से, छोटे से कॉर्नर में सौ रुपए में खरीदा था, दस की छूट दे दी मतलब नब्बे में बेचेगा। फिर कहा कि सर सौ रुपए में खरीदे था, दस की छूट देगा अस्सी में बेचेगा। और फिर कहा सर सौ में खरीदेगा, दस की छूट देगा, पंद्रह की छूट देगा तो पिचासी में बेचेगा। बीस के पहाड़े से या जीरो के जीरो काट देते हैं, इनमें बीस के पहाड़े से पांच, इनमें चार, इन सबको गुणा कर लेते हैं पांच और इधर सत्रह। अब देखना इससे भी आसान बन जाएगा आपका, इधर दस पांच पचास, पचास को पांच से करोगे दो सौ पचास, और इधर देखना देखिए सत्रह चार अड़सठ, अड़सठ को नौ से गुणा करना पड़ेगा मेरे दोस्त, अड़सठ को नौ से गुणा करना पड़ेगा तो नौ आठ बहत्तर हासिल का सात, नौ छह चौवन, चौवन और सात हो जाते हैं अपने कितने, इकहत्तर, इकसठ सॉरी छह सौ बारह। इतना कैसे आ रहा है, फिर यहां पर भी ज्यादा आना चाहिए पच्चीस दो सौ पचास, और छूट पर इतना कैसे आ रहा है फिर सौ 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 में अस्सी पांच चार सत्रह चार अड़सठ, अड़सठ को नौ से गुणा किया। इधर देखना, अरे रुकना रुकना, यहां बीस आएगा ना, सॉरी सॉरी यहां बीस आएगा, बीस पांच सौ, सौ को दस से करोगे तो एक हजार, कितना हो जाएगा, एक हजार हो जाएगा, है ना, सही है। बीस पांच सौ यहाँ सिर्फ, और यहां पर भी देखो पच्चीस आएगा, यहां पर भी कितना आएगा, सॉरी सॉरी यहां तो पांच ही आएगा ना, बीस के पहाड़े से काटने पर, यहां पर दस और नौ था, तो देख लेना बीस इंटू पांच सौ हजार हो जाएगा, इधर अगर आप गुणा करोगे तो छह सौ बारह। अब हजार रुपए पर, हजार रुपए में खरीद कर अगर आप हजार रुपए अंकित मूल्य वाली वस्तु पर अगर आप उसको बेचोगे छह सौ बारह में, तो मुझे बताओ यहां से कितने की हानि हो रही है, कितने की, कितने की छूट हो रही है, हानि नहीं होगी, छूट होगी। तो मुझे बताओ हजार अंकित मूल्य था छह सौ बारह, तो यहां से आप कह दोगे सर तीन सौ अट्ठासी की, तीन सौ अट्ठासी की, और किस पर हो रही है आप कहोगे एक हजार पर, इंटू में सौ करोगे तो यहां से भी आपका आंसर आ जाएगा अड़तीस पॉइंट आठ परसेंट, अड़तीस पॉइंट आठ परसेंट आ जाएगा। ठीक है, थोड़ा गुणा भाग में देख लेना आप लोग अच्छे से, मैंने तो बता दिया, आपको भी ध्यान रखना है ऐसे क्वेश्चन का। चलो।
वो क्वेश्चन उससे पहले वाला तरीका भी सर्वश्रेष्ठ है ना, पहला वाला भी सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि सौ में बेचकर सौ वाला नब्बे में, सौ वाला किसमें अस्सी में, फिर कहता है सौ वाला पिचासी में। बस यहां से सौ, इधर वाला अंकित मूल्य है, इधर वाला विक्रय मूल्य है, ठीक है। जीरो से जीरो ऐसे चार पांच, सर वापिस बता दो, इधर पांच और चार बीस के पहाड़े से, इधर पांच से काटेंगे, यहाँ गलती कर दी थी बीस और यहाँ सत्रह, यहां से काटने पर कितना आया था छह सौ कुछ आया था, और इधर वालों को करने पर एक हजार आया था, ठीक है। तो यहाँ मेरे हिसाब से छह सौ बत्तीस कुछ ऐसा आया होगा, है ना, छह सौ बत्तीस आया होगा तभी तो ऐसा बच जाएगा। फिर यहां से आप कहोगे कितना शेषफल बचेगा, ये देख लेना इस क्वेश्चन को ध्यान से। इस क्वेश्चन को छह सौ बारह आया था, कितना आया था छह सौ बारह आया था। तो यहां से छह सौ बारह करते छूट कितने की मिल रही है, आप कहोगे छूट मिल रही है सर तीन सौ अड़तीस, है ना, तीन सौ अड़तीस की मिल रही है ना, हजार पर, हजार पर तीन सौ अड़तीस की मिल रही होगी, देख लो इसमें। तो यहां से देखना आपका जो करेक्ट तीन सौ अट्ठासी की मिल रही है ना, तो थोड़ा सा चूक रहे हैं तीन सौ अट्ठासी की, और ये तीन सौ अट्ठासी की छूट एक हजार पर अंकित मूल्य पर मिल रही है, इंटू सौ कर दो तो यहाँ से आंसर मिल जाता। अब अगला क्वेश्चन देखना भाई, बहुत ही अच्छा आप क्वेश्चन को लगा लिया होगा आपने, तो अब मैं बता देता हूं सरलीकरण का बहुत अच्छा क्वेश्चन। देखो सबसे पहले हम शुरुआत लास्ट से करते हैं, कहां से करते हैं, अंतिम से शुरुआत करते हैं। इधर देखना पांच ओप दस, बोर्ड मास में कहता है पहले ओप को सोल्व करते हैं। पांच ओप टू का मतलब है पांच इंटू दो कितना बन गया, आप कहोगे सर इसकी जगह आप दस लिख सकते हो, कितना लिख सकते हो दस। अब आपको पता है दस का दस में भाग देना है सर, दस का दस में भाग देकर एक बना सकते हो। तो सर ये छोटा कोष्टक तो सोल्व हो गया, सत्तावन में से सर एक घटाना है मात्र, तो छप्पन सीधा लिख दूं छप्पन, और इस छप्पन में सर इस छोटे कोष्टक में भाग देना है चार का, तो छप्पन में चार का भाग देंगे तो कितना बन जाएगा चौदह। तो इसका इधर से तो इधर से तो कितना बन गया चौदह बन गया। अब आप कहोगे सर सत्रह में से जब नौ घटाते हैं ना, सत्रह में से नौ घटाते हैं तो सर इससे भी हमें मिल जाएगा कितना आठ, और आठ में सर चौदह जोड़ते हैं तो बन जाता है बाईस। बस बच्चों वाला क्वेश्चन था, आपने तो इतने में सलटा दिया होगा, बहुत ही कम समय में आपने तो कर लिया होगा। तो ऐसे आपको क्वेश्चनों को करते हुए चलना है मेरे दोस्त, ठीक है। गजब बता रहे हो सर, मजा आ गया ना। अरे मजा आ जाएगा, चिंता ना करो, मजा तो आएगा आएगा ना, अगर हम पढ़ रहे हैं तो मजा तो आएगा ही आएगा। चलो अगला क्वेश्चन ये रहा, ये छूट वाला बार बार आ रहा है, आपको अच्छे से इस क्वेश्चन को पढ़ के जाना है, सीख के जाना है, ध्यान रखना कि दो कर्मिक छूट के बाद सत्रह सौ पचास की सूची मूल्य वाली एक कलम नौ सौ पैंतालीस रुपए के मूल्य में उपलब्ध है। यदि पहली छूट दस परसेंट है तो दूसरी छूट कितने परसेंट होगी? पहली छूट दस परसेंट है तो दूसरी छूट कितने परसेंट होगी? दो दो तरीके से आप इसको सोल्व कर सकते हो, है ना। तो देखना ऐसे क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए या तो रेशियो मेथड यूज कर सकते हो, या आप एक सूत्र होता है कि अब विक्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य बराबर अंकित मूल्य इंटू सौ माइनस छूट बटे सौ, सौ माइनस छूट बटे सौ, ऐसा भी सूत्र होता है। आप लोग ऐसे सूत्र को भी जानते हैं कि विक्रय मूल्य बराबर अंकित मूल्य इंटू सौ माइनस छूट बटे सौ। अब आप कहोगे सर अंकित मूल्य तो सत्रह सौ पचास है, एक छूट दस परसेंट की है, दूसरी छूट हमें चाहिए कितने परसेंट की है, है? समझे मेरी बात को? तो अगर ऐसे करोगे तो भी कर लोगे। तो देखो ऐसे अगर मैं करता हूं तो विक्रय मूल्य नौ सौ पैंतालीस नौ सौ पैंतालीस रुपए के मूल्य पर वो उपलब्ध है, मतलब विक्रय मूल्य नौ सौ पैंतालीस, अंकित मूल्य सत्रह सौ पचास, सौ में दस की छूट कर दी तो नब्बे बट्टे सौ कर दिया। दूसरी छूट हमें पता करनी है तो सौ माइनस डिस्काउंट यानी सौ में से छूट बट्टे सौ कर दोगे। अब देखना भाई जो कटता है काट दो, दो जीरो से दो जीरो काट दो, ठीक है, दो जीरो से दो जीरो काट दो। और सर कुछ कटता है क्या? नौ के पहाड़े से सर इसको काट दूं क्या? काट दे भाई, नौ एका नौ, नौ पांच पैंतालीस, एक सौ पांच बार कटेगा। फिर नौ के एक सौ पांच, एक सौ पिचहत्तर है ना, नौ एका नौ, नौ पांच पैंतालीस, सही है, एक सौ पांच। अब देखना भाई इधर से, और हम इनको काट पीट के थोड़ा छोटा करते हैं। इसको क्या करते हैं, सौ को इधर भेज देते हैं। जब सौ को इधर भेज देंगे तो एक सौ पांच इंटू सौ बन जाएगा, और इधर में ध्यान रखना बट्टे में ये एक सौ पिचहत्तर आ जाएगा। अब पच्चीस के पहाड़े से पच्चीस चार सौ, पच्चीस सात एक सौ पचहत्तर, पच्चीस छह एक सौ पचास, पच्चीस सात, सात के पहाड़े से काटू तो सात एक सात, सात पांच पैंतीस है ना, तो पंद्रह चार कितना हो जाता है, साठ। पंद्रह चार कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। अब आपको पता है साठ बराबर आपका सौ माइनस डिस्काउंट आया है, साठ बराबर सौ माइनस डिस्काउंट, डिस्काउंट सौ में से साठ घटाओगे तो आपका आंसर डिस्काउंट में आ जाएगा चालीस परसेंट। आपका यहां से करेक्ट आंसर चालीस परसेंट। देखो कैलकुलेशन आपको करनी पड़ेगी, कैलकुलेशन आपको करनी पड़ेगी, बाकी आपको कोई दिक्कत इस क्वेश्चन में होगी नहीं। तो ये सूत्र से भी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना इस सूत्र से पहले अगर आप एग्जाम देने जा रहे हो तो आपको एक तरीका और मालूम होना चाहिए इसका। एक तरीका और क्या मालूम होना चाहिए कि जब भी छूट लिखा हो, जब भी छूट लिखा हो हम रेशियो लिखते हैं अंकित मूल्य और विक्रय मूल्य का। आप कहोगे सर पहली छूट दस परसेंट है, यानी दस परसेंट एक बटे दस यानी सौ रुपए वाली वस्तु को नब्बे में, तो मैं अगर अनुपात में लिखूं तो आप कहोगे दस अगर अंकित मूल्य है तो नौ में बेचोगे। दूसरी छूट चाहिए तो उसको एक्स वाई मान लीजिए, क्या मान लीजिए, एक्स वाई मान लीजिए, गुणा कर दीजिए। यहां से अंकित मूल्य दस एक्स है और विक्रय मूल्य कितना है मेरे दोस्त, नौ वाई है। अब अंकित मूल्य आपको दे रखा है सत्रह सौ पचास, यानी इस दस एक्स की वैल्यू आपको सत्रह सौ पचास दे रखी है। कुछ नहीं करना था, जीरो से जीरो हटाते तो एक्स की वैल्यू मिल जाती एक सौ पचहत्तर। कितनी, एक सौ पचहत्तर एक्स की वैल्यू। अगर आपको वाई की वैल्यू चाहिए मेरे दोस्त तो आप नौ वाई बराबर विक्रय मूल्य कितना, नौ सौ पैंतालीस। तो यहां से आप नौ से एक सौ पैंतालीस काटते तो अभी काटा था एक सौ पांच आ जाता। अब आप कहोगे सर एक सौ पिचहत्तर रुपए वाली अंकित मूल्य वाली वस्तु को अगर एक सौ पांच में बेचोगे तो छूट कितने की मिलेगी? एक सौ पिचहत्तर वाली को एक सौ पांच में बेचोगे तो छूट कितने की? अंकित मूल्य एक सौ पिचहत्तर, लेकिन बेच कितने में रहे हो, एक सौ पांच में बेच रहे हो। तो ध्यान रखना इस वक्त आपका जो करेक्ट आंसर, आप यहां से कहोगे सर छूट मिल रही है सत्तर की, और छूट हमेशा ध्यान रखना अंकित मूल्य पर मिलती है एक सौ पिचहत्तर पर, और इंटू में कर दोगे सौ। पैंतीस के पहाड़े से पैंतीस दूनी सत्तर और पैंतीस पांच एक सौ पिचहत्तर, और दो बट्टे पांच इंटू सौ करोगे तो चालीस परसेंट सीधा मिल जाएगा। तो ये सर्वश्रेष्ठ तरीका मैंने आपको इसका बता दिया। क्वेश्चन का आंसर चालीस परसेंट ऑप्शन नंबर ए होगा। चलो।
अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा भाई, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, गुड क्वेश्चन कह सकते हैं आप इसे। उन्नीस हजार चार सौ रुपए की धनराशि को एबीसी को इस प्रकार से विभाजित किया जाता है कि ए और बी के हिस्सों का अनुपात चार अनुपात सात है, बी और सी के हिस्सों का अनुपात पांच अनुपात छह है, तो ए का हिस्सा ज्ञात कीजिए। अब आपको पता है सीधा ए का हिस्सा यहां से कैसे निकालेंगे, ए और बी का अनुपात दे रखा, बी और सी का अनुपात दे रखा। बताओ दे कि इस क्वेश्चन का आंसर आपके मन में होना चाहिए कि मैं ऐसे क्वेश्चन को सोल्व कर लूंगा। बैठे बैठे अगर आपने ये भी सोच लिया ना कि सर मैं इस क्वेश्चन को ऐसे उड़ा सकता हूं, क्योंकि यहां पर कुल धनराशि दे रखी तो आपको एबीसी का अनुपात भी चाहिए, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन में ध्यान रखना, ए अनुपात बी, दूसरा आपको दे रखा है बी अनुपात सी, और इनका देखना अनुपात दे रखा है एक तो चार अनुपात सात और एक पांच अनुपात छह, ठीक। ये है मेरे दोस्त, अगर आपको एबीसी का अनुपात अगर यहां से चाहिए तो ध्यान से देखना मेरे दोस्त, ए को बी से गुणा करोगे, ए को बी से गुणा करोगे यानी चार को पांच से गुणा करोगे तो ए मिलेगा बीस, बी को बी से गुणा करोगे यानी पांच को सात से गुणा करोगे मिलेगा पैंतीस, और सी अगर चाहिए तो बी को सी से गुणा कर दो, सात इंटू छह कितना बयालीस। अगर सबका मैं योग करता हूं तो ध्यान रखना पचपन और बयालीस कितना हो जाता भाई, पचपन और बयालीस हो जाएगा संतानवे। अगर मुझे योग अगर ये इसका पता करना है संतानवे, और वहां पर मुझे रुपए दे रखे हैं उन्नीस हजार चार सौ, यानी वहां पर कुल धनराशि उन्नीस हजार चार सौ दे रखी, यहां पर योग संतानवे। आप कहोगे सर उन्नीस हजार चार सौ वैल्यू किसकी है, संतानवे की है। किसकी है, संतानवे की है। और हमें किसकी चाहिए मेरे दोस्त, आप कहोगे ए का हिस्सा चाहिए, तो ए का हिस्सा कितना है अनुपात में बीस है, तो बीस से गुणा कर दो। संतानवे एक सौ चौरानवे, दो बार दो सौ और दो सौ के पीछे जीरो लगाओगे एक, तो यहां से आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा। एक का हिस्सा यहाँ चार हजार रुपया, कितना है चार हजार रुपया। तो ऐसे क्वेश्चनों को भी आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही हल्की कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन था, आपने अच्छे से इसको कर लिया। ऑप्शन आपका यहाँ से आंसर बना, वो ऑप्शन आपका ए बना है, कौन सा ए ऑप्शन आपका यहाँ से आंसर बना। चलो अगला क्वेश्चन ये रहा कि एक धनराशि को ए बी सी डी और बी डी के बीच में पांच अनुपात दो अनुपात चार अनुपात तीन के अनुपात में बांटा गया। यदि ए को डी से हजार रुपया अधिक मिला, ध्यान से देखना, मन में सोच लिया आपने कि आंसर ये होगा, ठीक है। ए और डी को, ए का पहला डी का, ए और डी का, यानी ए को कितना अनुपात में तो दो ज्यादा मिल रहा है, अनुपात में कितना ज्यादा मिल रहा है, दो मिल रहा है, यानी ए को पांच मिल रहा है तो डी को तीन ही मिल रहा है। तो ये कहता है ए को डी से एक हजार अधिक मिला। इसका मतलब आप कहोगे सर यहां से अगर मैं आपको बताता हूं एबीसीडी का, एबीसीडी का, एबीसीडी, आप कहोगे यहां से कितना ज्यादा मिल रहा है, दो। क्वेश्चन कितना बता रहा है, एक हजार। देखो ऐसे क्वेश्चन भी कोई पूछने के होते हैं क्या, सी को कितना मिला, अब सी को क्या मिला एक हजार, ये दो का मान है और हमें सी का चाहिए, सी का मतलब चार, इसका दुगुना हो जाएगा, बस पांच सौ इंटू चार करोगे दो हजार। क्वेश्चन सोल्व करने वाला नहीं था, क्वेश्चन सोल्व करने वाला नहीं था, ध्यान रखना, क्वेश्चन सोल्व करने वाला ही नहीं था, सीधा आंसर आना चाहिए आपका दो हजार, है ना, दो हजार आपका आंसर हो जाता। ये बीस क्वेश्चन आपके मॉक टेस्ट के थे, बीस क्वेश्चन आपके मॉक टेस्ट के थे। बहुत ही अच्छा मॉक टेस्ट आपका रहा होगा ये, मैं उम्मीद करता हूं आप बहुत अच्छे शख्स हैं, आप बहुत अच्छे शख्स हैं, आपने बहुत अच्छे से इन क्वेश्चनों का आंसर दिया होगा।
बहुत अच्छे से आपने इन क्वेश्चनों का आंसर दिया होगा। तो देखो कितना शानदार शानदार क्वेश्चन आपके यहाँ से आज मैंने आपको पढ़ाए हैं। शानदार क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, ध्यान रखना रामबाण साबित होंगे। कोई तो शुरू में कह रहा है, मैं लास्ट में आपको कह रहा हूं। आगे के क्वेश्चन आपके इस प्रकार रहे थे, पच्चीस क्वेश्चन रहे थे इस टेस्ट पेपर में। हमारे कितने क्वेश्चन रहे थे मॉक टेस्ट में? पच्चीस। अब हमारा टाइम हो गया जाने का, तो हम आपको इतना ही पढ़ा पाएंगे आज, तो इसमें से है ना आपकी क्लास इतनी ही होनी चाहिए, पैंतालीस से पचास मिनट की क्लास ठीक रहती है, क्योंकि लंबी क्लास आप भी नहीं ले पाते। ऐसे क्वेश्चन को देखना, इसको बता देता हूं, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसमें चौबीस सौ पंचानवे जोड़ने पर, उस संख्या में चौबीस सौ पंचानवे जोड़ने पर योगफल छह, चार और तीन से पूर्णतः विभाजित हो जाए। अब देखना जोड़ने वाली संख्या चौबीस सौ पंचानवे, जबकि वो संख्या कौन सी, देखो जिसमें चौबीस सौ पंचानवे जोड़ने पर योगफल में क्या एक जोड़े, पांच जोड़े, तीन जोड़े या जीरो। अब ऐसे क्वेश्चन का पता देखो कैसे करोगे। तो आपको किस संख्या से विभाज्य करना है, छह चार तीन से। इस छह चार तीन का आप लेसे पे ले लो, एलसीएम ले लो। तो एलसीएम जैसे ही आप लोगे छह चार तीन का, आप कहोगे छह के लिए छह ही रखना पड़ेगा, चार के लिए आपको पता है सर इसमें कितना रखना पड़ेगा, चार बनाने के लिए एक दो तो इसमें है। देखो अगर मैं टुकड़े करके आपको समझाऊं तो दो इंटू तीन कर सकते हो, चार को सर दो इंटू दो कर सकते हो और तीन को तीन रख सकते हो। अगर मुझे एलसीएम चाहिए तो ध्यान रखना सबको एक एक बार ले लेते हैं, दो इंटू तीन लेना ही पड़ेगा। अब आप कहोगे दो तो है, चार बनाने के लिए एक दो लेना पड़ेगा, और आपको पता है तीन के लिए तीन इसमें ऑलरेडी है, तो दो इंटू तीन छह, छह इंटू दो बारह है ना। वैसे आप छह चार तीन का सीधा भी निकाल सकते हो बारह। अब इस बारह का सर क्या आचार डालेगा, आचार नहीं डालने, जिस संख्या जोड़नी है उस चौबीस सौ पंचानवे में इसका भाग लगाना है बारह का, आचार नहीं डालना है भाई। बारह दूनी चौबीस गया, नौ उतारा, भाग टूट गया। यहां से देखना इनका कोई काम नहीं है हमारे, इनमें भाग लगाना है बस। बारह पांच साठ, बारह छह बहत्तर, बारह सात चौरासी, बारह सात चौरासी सर, पंचानवे लेने पर बारह सात चौरासी, तो बचा कितना, ग्यारह बचा सर। अब मुझे बताओ, अब मुझे बताओ इस शेषफल में कितना जोड़ूं। अब तो बारह का भाग ग्यारह में जाएगा नहीं, शेषफल में छोटी से छोटी संख्या कौन सी जोड़ूं कि वो बारह से पूर्णतः विभाज्य हो जाए। आप कहोगे सर ग्यारह में एक जोड़ दो, फिर बारह में बारह का भाग एक बार चला जाएगा, तो आपका यहां से जो करेक्ट आंसर बनेगा वो एक बनेगा। जीरो कब आता, जब यहां पर बारह आ जाते, जब यहां पर शेषफल जीरो आ जाता तो जीरो। अब आप कहोगे ग्यारह में कितना, उसमें कितना जोड़े, तो आप कहोगे एक जोड़ दो सर, कितने जोड़ दो, एक जोड़ दो, तो यहां से आपका correct answer option number A बना है। चलो ये रहा भाई अगला क्वेश्चन आपके सामने, पेस है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, शानदार क्वेश्चन, सिंप्लीफिकेशन का ना, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम की दृष्टि से, तो आपको करना भी अति महत्वपूर्ण है। एक सिंप्लीफिकेशन का कहाँ मिलते हैं ऐसे क्वेश्चन, कहाँ ही नहीं मिलेंगे आपको, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है।
देखो सोल्व करो देखे इस क्वेश्चन को। सबसे पहले मुझे दिख रहा है देखो चार में दो का भाग करना है, कर लिया भाई, चार में दो का भाग करने पर दो, चार और दो कितना छह, इतना तो पढ़ ही रहे हो तुम, इस छोटे कोष्टक की वैल्यू छह। अब यहां पर ओप लगा है, इसका मतलब पहले गुणा होगा, तो आप कहोगे दो डिवाइड छह से ये गुणा होगा, ये छह इससे गुणा होगा एक से, तो पहले बनेगा ये छह बट्टे पांच, बाद में भाग करते हैं, पहले ओप को सोल्व करते हैं, ध्यान रखना। ये इसका वैल्यू अगर मैं आपको बताऊं, इसका वैल्यू अगर मैं आपको बताऊं यहां से, तो देखना दो का छह बट्टे पांच, यानी आप कहोगे उल्टा होकर गुणा हो जाएगा पांच बट्टे छह, और यहां से पांच बट्टे तीन, यानी ये पहले वाला सॉल्यूशन प्लस से पहले पहले तो पांच बट्टे तीन आ गया। सोल्व करने का यही तरीका होना चाहिए। अब आप कहोगे सर एक बट्टे दो में भाग करना है पच्चीस बट्टे चार का, तो उल्टा करके गुणा कर दो, चार बट्टे पच्चीस, माइनस में कर दो चार, चार से काटो दो बार, दो बट्टे पच्चीस माइनस चार सर, माइनस चार, ठीक है। अब यहां से देखो अगर हम इनको लेते हैं, इनका एलसीएम जो भी लेते हैं, तो पच्चीस, इधर देखना पच्चीस एक का पच्चीस, दो आ गया, और इधर चार एक का पच्चीस चार सौ, दो हो गया। अब ध्यान से देखना दो में से अगर सौ घटाओगे तो यहां से आपका माइनस का अंठानवे पॉइंट पच्चीस बनेगा, तो यहां प्लस नहीं होगा मेरे दोस्त, यहां पर माइनस का होगा, और वो होगा अंठानवे बट्टे पच्चीस। कितना होगा? अंठानवे बट्टे पच्चीस। अगर एलसीएम लोगे तो पच्चीस और तीन का एलसीएम पचहत्तर, तीन से पच्चीस बार पच्चीस पांच एक सौ पच्चीस, और यहां से पच्चीस तीन पचहत्तर, अंठानवे को तीन से गुणा करना पड़ेगा, सौ को तीन से करोगे तीन सौ और छह घटा लोगे तो दो सौ चौरानवे। अब इनका आपको डिफरेंस निकाल लेना है, वही आपका आंसर हो जाएगा। मेरे हिसाब से यहां से आंसर चौदह में से पांच घटाएंगे नौ, आठ में से दो घटाएंगे छह, और दो में से दो घटाएंगे माइनस का एक सौ उनसत्तर बट्टे पिचहत्तर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सब लोग अप्लाई है, हमेशा ध्यान रखना पहले ऑप को सोल्व करते हैं, किसको? ऑप को पहले सोल्व करना है। चलो ये देखो दो क्वेश्चन ऐसे पूछे थे, दो क्वेश्चन जो पिछला क्वेश्चन था उसी के टाइप का पूछ लिया था कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे एक हजार चौदह में जोड़ने पर ऐसी संख्या हो जिसे तीन चार पांच और छह से पूर्णतः विभाजित करने पर कोई भी शेषफल प्राप्त नहीं हो, कोई भी शेषफल प्राप्त नहीं होना चाहिए, जीरो शेषफल, जबकि वहां पिछले क्वेश्चन में ग्यारह हो रहा था तो एक जोड़ के बारह बना दिया था। अब ये जोड़ने की बात कर रहा है, वो क्या कर रहा है, एक हजार चौदह में जोड़ने की बात कर रहा है। तो मैंने क्या कहा था, दी गई संख्या, जिन संख्याओं का भाग लगाना है तीन चार पांच छह, इनका एलसीएम आपको निकालना है। और आपको पता है तीन चार पांच छह का एलसीएम कितना हो जाएगा, तीन चार पांच छह का एलसीएम कितना हो जाएगा बताओ। आप कहोगे तीन का तीन, चार का चार, पांच का पांच, तीन और चार छह इसे हम बन जाएगा, तो यहां से देखना बारह पांच साठ बन जाएगा, कितना साठ। इस साठ का क्या करोगे, अचार नहीं डालना है, इस एक हजार चौदह में भाग देना है, जो संख्या जोड़ रहे हो उसमें भाग देना है, एक हजार चौदह में साठ का, साठ एक साठ सर, बचा कितना इकतालीस बन गया चार सौ चौदह।
अब छह सात बयालीस चार सौ बीस होता है, लेकिन हमें पता है छह पांच तीन सौ, छह छह छत्तीस तीन सौ साठ करना पड़ेगा, तीन सौ साठ करना पड़ेगा मेरे दोस्त। तो तीन सौ साठ किया तो देखना चार ग्यारह में से छह घटाया पांच, और इधर तीन में से तीन घटाया जीरो, चौवन। अब ध्यान रखना आपका आंसर चौवन नहीं है, आपका आंसर चौवन नहीं है। देखो एग्जामिनर बड़ा चालाक होता है, वो आपको चौवन भी ऑप्शन में देता है ताकि आप वहां डिप्रेशन में रहते हो, समय सर पे बैठा रहता है, उस समय ध्यान रखना। अब चौवन में कितना जोड़ूं कि वो साठ से डिविजिबल हो जाए, तो ध्यान रखना चौवन में छह जोड़ दोगे तो वो साठ बन जाएगा, साठ से डिविजिबल का मतलब साठ बन जाए। तो जो करेक्ट आंसर होगा वो छह होगा, ना कि चौवन। एग्जामिनर आपको कंफ्यूज करने के लिए चौवन भी दिया है। अगर आपको घटाने की कि वह छोटी से छोटी संख्या ऐसी प्राप्त करने पर है ना एक हजार चौदह में जोड़े, अगर घटाने पर होता ना, अगर यहां घटाने पर होता तो आपका आंसर चौवन हो जाता। ये रहा भाई आपका आज का लास्ट क्वेश्चन, ये रहा लास्ट क्वेश्चन, ये रहा आपका बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। आपको इसको बड़े चाव से बहुत ही अच्छे तरीके से सोल्व करना है। ये एक बॉक्स की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का अनुपात चार अनुपात तीन अनुपात दो है। यदि लंबाई में पचास परसेंट की वृद्धि और ऊंचाई में चालीस परसेंट की कमी, ऊंचाई देखो लंबाई और ऊंचाई की बात कर रहा है, तो बॉक्स के नए आयतन का पुराने आयतन से अनुपात, नया आयतन और पुराने आयतन का अनुपात बताइए। तो आपको सबसे पहले बॉक्स में लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों दे रखी है, लंबाई भी दे रखी, चौड़ाई भी दे रखी और ऊंचाई भी दे रखी। इसका मतलब ये बॉक्स कैसा है, गनाब के आकार का है। किसका आकार का? गनाब। और गनाब का आयतन आपको पता है लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई। लेकिन आपको पता है जब आप चार तीन दो इनको रख लोगे तब आपके सामने एक मुसीबत आएगी। आपके सामने मुसीबत कौन सी आ जाएगी कि आपके सामने इस चार का लंबाई का तो आप पचास परसेंट की वृद्धि कर दोगे, छह कर दोगे, लेकिन जब आप ऊंचाई पे आओगे, ऊंचाई में जब आप चालीस परसेंट की वृद्धि करोगे ना, तो यहां पे आपका पॉइंट वाला आंसर बनेगा। ठीक है, तो इसके लिए मैं क्या करता हूं, सबके साथ में एक जीरो जीरो जोड़ देता हूं, चालीस, तीस और बीस। अब मैं चालीस को तीस से गुणा कर देता हूं और बीस से कर देता हूं, चार तीन बारह, बारह दूनी चौबीस, पीछे तीन जीरो। मैंने मान लिया पुराना आयतन चौबीस हजार है, कितना है? चौबीस हजार। अब लंबाई में पचास परसेंट यानी चालीस का पचास परसेंट करोगे तो बीस जुड़ जाएगा, चालीस का पचास परसेंट मतलब एक बट्टे दो बीस हो जाएगा। तो अब लंबाई चौड़ाई में कोई परिवर्तन नहीं कर रहा, तीस की तीस रख रहा है, इंटू में ऊंचाई में बीस परसेंट की वृद्धि, तो बीस का अगर आप चालीस सॉरी चालीस परसेंट की कमी, तो अगर आप बीस का चालीस परसेंट निकालोगे तो चालीस बट्टे सौ करोगे तो आठ हो जाएगा, और चार दूनी आठ, तो आप इस अगर बीस में से आठ घटा लेते हो तो आप कहोगे सर बारह बचेगा। कितना बचेगा? बारह बचेगा। अब आपके लिए आसान हो जाएगा। अब आपको ये कह रहा है कि पुराने अनुपात का नए अनुपात से बताओ, तो यहां से देखो अगर इनको गुणा करने की वैसे आवश्यकता नहीं है, आप इनको सीधा काट सकते हो। नया अनुपात ये है, नया आयतन सॉरी ये है, और पुराना आयतन सॉरी ये है।
ठीक है। अब पुरान नए का पुराने से बताना, तो पहले नया रखना है उसके बाद पुराना रखना है। तो देखना इनको आपको गुणा करने की आवश्यकता भी नहीं थी। अगर आपको गुणा नहीं करना तो आप सीधा लिख दो कि नया वाला तो एक साठ है, एक तीस है और एक बारह है, और पुराना वाला सर एक चालीस था, एक तीस था और एक बीस था, ठीक है। अब देखना जो कटता है ना उसको काट देना, तीस से तीस काट देना। और क्या कटेगा सर, बीस, बीस से साठ कटेगा सर तीन बार में। और क्या कटेगा सर, और चार के पाड़े से चार तीन बारह और चार के पाड़े से दस बारह, तो तीन तीन कितना नौ और इधर बचा दस, आपका आंसर हो जाएगा नौ अनुपात दस। कितना, नौ अनुपात दस आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन को भी आप बड़े आसानी से कर सकते हो, क्योंकि घनाभ का जो आयतन होता है लंबाई चौड़ाई इंटू ऊंचाई होता है। तो आपका केवल लंबाई में वृद्धि कर रहा है और ऊंचाई में कमी कर रहा है, लंबाई में वृद्धि ऊंचाई में कमी, जीरो जीरो मानकर भी आप इसको सोल्व कर सकते हो। इसका हमारे यहाँ कोई काम नहीं था। अगर आप काम लाते तो भी यहाँ सीधा फिर आपको बड़ी संख्याएं काटनी पड़ती, चौबीस हजार, इधर देखो छह तीन अठारह, अठारह को बारह से गुणा करते तो दो सौ सोलह हो जाता है ना, पीछे दो जीरो लगा देते। अब इन दोनों का अगर आपको अनुपात निकालते, दो जीरो से दो जीरो काटते, फिर चौबीस से दो सौ सोलह कटता नौ बार में, चौबीस से दो सौ चालीस करता दस बार में, तो यहां से भी आपको नौ अनुपात दस आंसर मिल जाता। कितना, नौ अनुपात दस आंसर। तो बताइए सेशन कैसा रहा, जिन्हों को सेशन पसंद आया वो लाइक करें, रोजाना ग्यारह बजे इस क्लास को ना भूले देखना। तो सभी को जय हिंद जय भारत। बहुत ही अच्छे होंगे। मुझे बताना है कि बीस में से आपका कितना स्कोर हो गया, बीस में से आपका स्कोर कितना हो गया, जल्दी से कमेंट करके बताओ मेरे दोस्त, बीस में से आपका आंसर कितना हो जाएगा। बीस में से आपका कितना, आज चौबीस किए हमने, कितने क्वेश्चन कर लिए, चौबीस क्वेश्चन किए हैं, और हमें मिनट हुए मात्र एक घंटा, एक घंटे में हमने कितने क्वेश्चन कर लिए, चौबीस क्वेश्चन कर लिए। तो सभी को जय हिंद जय भारत। रात को सात बजे भी अग्निवीर की क्लास होती है, तो सभी को जय हिंद जय भारत। इस बार एग्जाम को फतेह करना है ना, फतेह करोगे मेरी गारंटी इस बात की। अगर आप इस मॉक टेस्ट से जुड़े रहे, COMMANDO ACADEMY परिवार से जुड़े रहे, तो आप इस एग्जाम को फतेह करोगे। तो सभी को जय हिंद जय भारत।